प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग अध्याय 20 Alankarik Parichay इस पाठ का अध्ययन करेंगे। आलंकारिक परिचय अर्थात जिन्होंने, जिन आचार्यों ने अलंकारों का परिचय किया है, परिचय दिया है, जिन जिन आलंकारिक आचार्यों ने अलंकारों के संबंध में बातें की हैं, उनके विषय में हम चर्चा करेंगे। इसके अंतर्गत बहुत से महत्वपूर्ण आचार्यों का वर्णन है प्रस्तुत अध्याय में। तो पुनः हम आगे देखते हैं। काव्यशास्त्र। काव्यशास्त्र किसे कहते हैं? तो कह रहे हैं काव्य की समालोचना करने तथा इसके गुण और अवगुण की परीक्षा करने वाली विद्या को अलंकार शास्त्र, साहित्य शास्त्र, काव्यशास्त्र आदि अनेक नाम दिए गए हैं। अब काव्य किसे कहते हैं? जो कवि का कर्म है उसको ही काव्य कहते हैं। अलंकार के संदर्भ में जो वर्णन की बात आती है तो अलंकार का वर्णन वेदों से प्राप्त होता है। वेदों में भी कई मंत्रों में सुंदर अलंकारों का वर्णन प्राप्त होता है। तो अलंकारों के उत्पत्ति कहाँ से हुई है, हम उसको वेद काल से लेके चल सकते हैं। इसलिए कह रहे हैं काव्य के सौंदर्य आधायक तत्व को अलंकार कहते हैं। प्रायः सभी आचार्यों ने भामह, उद्भट, वामन, रुद्रट इन लोगों ने इस तथ्य को स्वीकार कर अपने ग्रंथों के साथ अलंकार शब्द का प्रयोग किया है। अब काव्य के सौंदर्याधायक तत्व को क्या कह, अलंकार कहते हैं? तो सौंदर्य आधायक तत्व से क्या तात्पर्य है? जो काव्य की सुंदरता को बढ़ा दे ऐसे तत्व को अलंकार कहते हैं। तो काव्य की सुंदरता को बढ़ाने वाला जो तत्व है, काव्य में जो सुंदरता लाता है, सौंदर्य लाता है, काव्य का सौंदर्य क्या है? जब सुनने के बाद मन आनंदित हो तो काव्य के सौंदर्याधायक तत्व को अलंकार कहते हैं। प्रायः कुछ आचार्यों ने काव्य के प्राणभूत तत्व के रूप में रस, अलंकार, रीति, वक्रोक्ति, ध्वनि, ध्वनि, औचित्य को काव्य के प्राणभूत तत्व के रूप में स्वीकार किया है। अब काव्य के जो अंग हैं, काव्य के अंग रीति है, रस है, गुण है, अलंकार है, ये सभी ध्वनि है, यह काव्य के अंगभूत तत्व हैं और इन्हीं का वर्णन जिस ग्रंथ किया जाता है वह काव्यशास्त्र है। बहुत से आचार्यों ने अलग-अलग अंगों को काव्य का प्राणभूत तत्व माना। प्राणभूत तत्व मतलब काव्य की आत्मा, कि इसके बिना काव्य संभव नहीं है।
अनेक आचार्यों ने अलग अलग अपने विचार रखे और काव्य के प्राणभूत तत्व के रूप में किसी किन्हीं आचार्यों ने रस को माना, काव्य का प्रमुख तत्व, किसी ने अलंकार को माना, किसी ने रीति को माना, किसी ने वक्रोक्ति, किसी ने ध्वनि और औचित्य को भी माने। लेकिन सभी आचार्यों ने अलंकार को भी माना है। लेकिन प्राणभूत तत्व के रूप में कि काव्य का सबसे प्रमुख तत्व क्या है, उसके विषय में कवियों में भी मतभेद रहा है। आगे काव्यशास्त्र के जो प्रमुख कवि हैं आचार्य भरत मुनि, संस्कृत काव्यशास्त्र के सबसे प्रथम आचार्य आचार्य भरत मुनि को माना जाता है। आचार्य भरत मुनि का समय ईसा की चतुर्थ शताब्दी से लेकर के ईसा पूर्व द्वितीय शताब्दी के लगभग इनका समय माना जाता है। इनका जन्म स्थान कश्मीर माना जाता है। इनका जो प्रमुख ग्रंथ है नाट्यशास्त्र। नाट्यशास्त्र मूल रूप से नाट्य से संबंधित अंगों का वर्णन है। नाट्य से संबंधित वस्तुओं का, उसके अंग और उपांगों का वर्णन है। नाट्यशास्त्र के अंतर्गत क्या है? रंग की स्थापना कैसे होती है, पूर्व रंग की स्थापना कैसी होती है, मंडप की स्थापना कैसे होती है, नायक नायिका आदि सभी के भेद प्रभेद विशद वर्णन है नाट्यशास्त्र में। किंतु उन्होंने पृथक रूप से काव्यशास्त्र के रूप में कोई कार्य नहीं किया, लेकिन काव्य का वर्णन भी इनके नाट्यशास्त्र में प्राप्त होता है। नाट्यशास्त्र का परिचय देखते हैं। प्रस्तुत ग्रंथ महाकवि आचार्य भरत मुनि द्वारा रचित नाट्यशास्त्र में इनका यह ग्रंथ 36 अध्यायों में और 5000 श्लोकों में विभक्त है। यह नाट्यशास्त्र ग्रंथ 36 अध्याय और 5000 श्लोकों में विभक्त है। काव्यमाला संस्करण में सैंतीस अध्याय प्राप्त होते हैं और चौखंभा संस्करण में 36 अध्याय का वर्णन प्राप्त होता है। यह ग्रंथ नाट्यशास्त्र को तीन भागों में विभाजित किया गया है, सूत्र भाग में, कारिका भाग में और श्लोक भाग में इस नाट्यशास्त्र को विभाजित किया गया है। आचार्य भरत मुनि प्रथम आचार्य हैं जिन्होंने काव्य की प्राणभूत तत्व के रूप में रस को माना, अर्थात उन्होंने रस को काव्य का प्राणभूत तत्व माना। यद्यपि उन्होंने अपने नाट्यशास्त्र में अलंकारों का भी वर्णन किया है और उन्होंने चार अलंकारों को माना, उपमा, रूपक, दीपक और यमक। नाट्यशास्त्र में उनका जो प्रमुख सिद्धांत है वह रस सूत्र पे है, जो है विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगाद रस निष्पत्ति। यह भरत मुनि का प्रमुख रस सिद्धांत है, रस सूत्र है कि विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के संयोग से रस की उत्पत्ति होती है। अगले आचार्य को देखते हैं। अगले आचार्य आचार्य भामह है। आचार्य भामह का भी संस्कृत काव्यशास्त्र में महनीय स्थान है। भामह ने ही प्रथम आचार्य हैं जिन्होंने अपने ग्रंथ काव्यशास्त्र में केवल और केवल काव्य के अंगों और उपांगों का वर्णन किया है, काव्य के गुण दोषों का वर्णन किया है। आचार्य भरत मुनि ने जहाँ नाट्यशास्त्र के अंतर्गत काव्य का वर्णन किया है, वहीं पे आचार्य भामह ने काव्य से नाट्य को अलग किया। नाट्य से काव्य को अलग करके उन्होंने स्वतंत्र काव्य शास्त्र की रचना की। इनके पिता का नाम है रक्रिल गो ग्रोमिन गोमिन। प्रायः संस्कृत जगत के जितने महनीय आचार्य हुए हैं, उन्होंने अपने जीवन वृत्त के विषय में कोई भी सूचना नहीं दिए हैं। ऐतिहासिक साक्ष्य और साहित्यिक साक्ष्य के आधार पे उनके जन्म और उनके जन्म स्थान, उनके माता-पिता आदि के नामों को हम जानने का प्रयास करते हैं। इसी क्रम में आचार्य भामह के पिता का नाम रक्रिल गोमिन प्राप्त होता है। इनका समय छठी शताब्दी का मध्य माना जाता है। हालांकि साहित्यिक साक्ष्यों में बहुत से तर्क वितर्क के बाद इसका निर्णय किया गया है, इसलिए सर्वमान्य जो समय है, इनका समय छठी शताब्दी का मध्य माना जाता है। इनका जन्म स्थान कश्मीर माना जाता है कि यह कश्मीर के निवासी थे। इनकी जो प्रमुख रचना है वह है काव्यालंकार भामह का, जो कि छह परिच्छेदों में विभक्त है। परिच्छेद से तात्पर्य है जैसे हम अध्याय कहते हैं, पाठ एक, पाठ दो, पाठ तीन, वैसे ही आचार्यों ने अपने अपने ग्रंथों को अलग-अलग नामों से विभाजित किया है। वह छह अध्याय भी कह सकते हैं, लेकिन उन्होंने अध्याय न कह के उन्होंने परिच्छेद कहा। तो भामह के काव्यालंकार छह परिच्छेदों में विभक्त है। इसमें काव्य के लक्षण, काव्य के अंग अंगों का गुण, अलंकारों आदि का वर्णन किया गया है। आचार्य भामह ने अपने काव्यालंकार में अड़तीस अलंकारों का प्रयोग किया है, जिसमें दो शब्दालंकार हैं और छत्तीस अर्थालंकार हैं। इन्होंने काव्य के प्राणभूत तत्व के रूप में अलंकार को ही माना गया है, इसलिए माना है अलंकार शास्त्र, अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य भामह को ही माना जाता है। इनका प्रमुख सिद्धांत है शब्दार्थौ सहितौ काव्यम। इन्होंने केवल शब्द को ही काव्य नहीं माना और केवल अर्थ को ही काव्य नहीं माना, अपितु शब्द और अर्थ दोनों के सहित भाव को इन्होंने काव्य माना। अगले कवि के रूप में देखते हैं आचार्य दंडी संस्कृत जगत के महनीय आचार्य हैं। इनके लिए कहा जाता है कि उपमा कालिदासस्य भारवेदर्थ गौरवम दंडिनः पदलालित्यम माघे शंति त्रयो गुणः। दंडिनः पदलालित्यम, आचार्य दंडी अपने पद लालित्य के लिए प्रसिद्ध हैं। आचार्य दंडी के माता का नाम गौरी एवं पिता का नाम वीरदत्त प्राप्त होता है। इनका समय सातवीं शताब्दी का उत्तरार्ध माना जाता है।
आचार्य दंडी का समय जो है वह सातवीं शताब्दी का उत्तरार्ध, अर्थात सातवीं शताब्दी से तात्पर्य है कि 600 से लेकर के 700 के मध्य माना जाता है। इनका निवास स्थान ये दाक्षिणात्य है। दाक्षिणात्य से तात्पर्य दक्षिण भारत के निवासी हैं। वर्तमान दाक्षिणात्य का जो एरिया माना जाता है वह लगभग लगभग मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और कर्नाटका के कुछ क्षेत्रों को लेकर के दाक्षिणात्य माना जाता है। तो एकदम सटीक उनके स्थान के विषय में संदेह है, इसलिए उनको दाक्षिणात्य कहा गया है। यह दक्षिण के निवासी थे। आचार्य दंडी की तीन रचनाएँ प्राप्त होती हैं। पहला अवंती सुंदरी कथा, दूसरा दशकुमार चरितम, तीसरा काव्यादर्श। इन तीनों ग्रंथों में जो काव्यादर्श ग्रंथ है वह काव्यशास्त्र का प्रमुख ग्रंथ है। इनका काव्यादर्श तीन परिच्छेदों में विभक्त है, जिसमें इन्होंने काव्य के गुण, दोषों, अलंकार आदि का वर्णन किया है। आचार्य दंडी ने सैंतीस अलंकारों का प्रयोग किया है, जिसमें दो शब्दालंकार हैं और पैंतीस अर्थालंकार है। इन्होंने रीतियों का भी वर्णन किया है, लेकिन इन्होंने वैदर्भी, गौड़ी और पांचाली रीतियों के जगह पे उन्होंने उनको रीति न कह के मार्ग कहा है। आचार्य दंडी यद्यपि रस को भी काव्य का महत्वपूर्ण अंग मानते हैं, लेकिन काव्य के प्राणभूत तत्व के रूप में उन्होंने अलंकार को ही माना, अलंकार को ही प्रमुखता दी। इसलिए उन्होंने कहा, उनका जो प्रमुख सिद्धांत है कि शरीरा शरीरम तावदिष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली, कि जो शरीरम तावदिष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली, कैसी पदावली? जो इष्ट अर्थ को प्रदान करे ऐसी पदावली। यह इनका प्रमुख सिद्धांत है। अगले कवि के रूप में हम आचार्य वामन को पढ़ेंगे। आचार्य वामन संस्कृत काव्यशास्त्र में आचार्य वामन अपने रीति संप्रदाय के लिए प्रसिद्ध हैं, रीति संप्रदाय के प्रवर्तक के रूप में प्रसिद्ध हैं। इनका प्रमुख जो सिद्धांत है वह रीतिवादी हैं। इन्होंने रीति को ही काव्य का प्रमुख तत्व, प्राणभूत तत्व माना है। जैसा कि पूर्व में ही कहा गया कि कई आचार्य ऐसे हैं जिन्होंने अपना वंश परिचय नहीं दिया है। उनके माता-पिता का नाम क्या है, कब पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए, इन विषयों में प्रायः आचार्यों ने अपने विषय में कुछ नहीं कहा है। उनके विषय में उनके पूर्ववर्ती और उनके परवर्ती साहित्यों का अवलोकन करके उस समय के साहित्यिक और ऐतिहासिक साक्ष्यों के आधार पर इनके विषय में जानने का प्रयास किया जाता है। फिर भी वह सफलता नहीं प्राप्त हो पाती है। उसी क्रम में आचार्य वामन के वंश परिचय में हम, हमें अनुपलब्ध है, हमें सटीक रूप से कोई उनके परिचय नहीं प्राप्त होता है। उनके माता-पिता आदि का क्या नाम है।
समय की बात करें, इनका जो काल है ये आठवीं शताब्दी का उत्तरार्ध माना जाता है। संभवतः यह माना जाता है कि यह आचार्य आनंदवर्धन के समकालीन थे, क्योंकि इन्होंने न तो आनंदवर्धन का इन्होंने उल्लेख किया है और न आचार्य आनंदवर्धन ने इनका उल्लेख किया है अपने ग्रंथों में। इसलिए इनका समय आठवीं शताब्दी का उत्तरार्ध माना जाता है। निवास स्थान के विषय में प्रायः संस्कृत के जो मूर्धन्य विद्वान रहे हैं, वह देश का जो शीर्ष भाग है कश्मीर, वहाँ के निवासी रहे हैं। संस्कृत अगर कहीं पल्लवित और पुष्पित हुई तो वह कश्मीर में पल्लवित हुई, जहाँ ऐसे महनीय आचार्य हुए। उसी क्रम में आचार्य वामन का भी जन्म स्थान, निवास स्थान कश्मीर माना जाता है। इनकी जो रचना है काव्यालंकार, एकमात्र इनकी रचना काव्यालंकार और सूत्रवृत्ति प्राप्त होती है। इन्होंने भी अपने ग्रंथ का विभाजन अधिकरण में किया है। काव्यालंकार सूत्रवृत्ति में पाँच अधिकरण हैं, जिसमें 319 सूत्र हैं एवं 250 श्लोक प्राप्त होता है। इन्होंने अपने ग्रंथ में 31 अलंकारों का प्रयोग किया है, जिसमें दो शब्दालंकार और 29 अर्थालंकारों का प्रयोग किए हैं। इनका जो प्रमुख सिद्धांत है रीति संप्रदाय है। इन्होंने रीति को, जिसको दंडी ने मार्ग कहा है, उसी को वामन ने रीति कहा है। उन्होंने रीति को काव्य की आत्मा स्वीकार किए हैं, इसलिए रीतिरात्मा काव्यस्य यह इनका काव्य लक्षण है। इन्होंने काव्य का जो प्राणभूत तत्व माना है वह रीति को माना है। इन्होंने तीन प्रमुख रीतियों को माना है, वैदर्भी रीति, गौड़ी रीति और पांचाली रीति। आगे हम आचार्य रुद्रट के विषय में पढ़ेंगे। आचार्य रुद्रट का मूल नाम शतानंद प्राप्त होता है। आचार्य रुद्रट ही वह संस्कृत काव्यशास्त्र के प्रथम आचार्य हैं जिन्होंने वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग करके काव्य का वर्णन किया है। इनके टीकाकार, इनके ग्रंथ काव्यालंकार का जो टीका लिखे हैं आचार्य नमि साधु, अपने नाम से ही उन्होंने टीका लिखी है। उनके अनुसार उन्होंने अपने ग्रंथ में इनके पिता का नाम भट्टवामुख बतलाया है। इनका समय नवम शताब्दी का मध्य माना जाता है, अर्थात नवम शताब्दी के लगभग इनका समय माना जाता है। इनका जन्म स्थान कश्मीर निवासी, इन्हें भी कश्मीर निवासी संभवतया माना जाता है कि यह कश्मीर प्रांत के रहने वाले थे। इनकी जो कृति है वह काव्यालंकार है, जो 16 अध्यायों में विभक्त है। इन्होंने अपने ग्रंथ को 16 अध्यायों में विभाजित किया है, जिसमें 734 पद्य हैं। अर्थात उन्होंने अपने इस ग्रंथ में 734 पद्यों में अपने काव्यालंकार का वर्णन किया है। इन्होंने अपने काव्य में बासठ अलंकारों का प्रयोग किया है, जिसमें पाँच शब्दालंकार और सत्तावन अर्थालंकारों का प्रयोग किया है। सामान्यतया जितने भी पूर्व आचार्यों का नाम बतलाया गया, लिया गया, जिनके विषय में अध्ययन किया गया, सभी आचार्यों ने अलंकार को प्रमुखता से स्वीकार किया है। कह रहे हैं अलंकार किसे कहते हैं? अलंकार जिससे शरीर की, जैसे हम शरीर को सुंदर बनाने के लिए अलंकार को धारण करते हैं, सोने चांदी आदि आभूषणों को धारण करते हैं। क्यों? क्योंकि हम सुंदर लगे। उसी प्रकार काव्य का जो अलंकार है वह यही अनुप्रास, यमक आदि शब्दालंकार और अर्थालंकार है। इसलिए सभी आचार्यों ने अलंकार के विषय में वर्णन किया है और अलंकारों का विशद वर्णन किया है। आचार्य रुद्रट ने अपने ग्रंथ में पांच शब्दालंकारों का और सत्तावन अर्थालंकारों का प्रयोग किया है। इनका जो प्रमुख सिद्धांत है, ये भी अलंकार संप्रदाय को मानने वाले आचार्य हैं, अलंकारवादी आचार्य हैं। इन्होंने भी काव्य के प्राणभूत तत्वों के रूप में अलंकार को ही माना है और इन्होंने अपने इस बासठ अलंकारों में इकतीस नवीन अलंकारों का इन्होंने स्वयं प्रयोग किया है। नए इकतीस नवीन अलंकारों को उन्होंने खुद ही उत्पन्न किया है अपनी मेधा से। उस पर वैज्ञानिक रूप से विचार करके इकतीस नवीन अलंकारों का इन्होंने प्रयोग किया है। आचार्य अभिनव गुप्त अगले आचार्य हैं। काव्यशास्त्र में ध्वनि संप्रदाय के प्रमुख आचार्यों में या ध्वनि को पुनः स्थापित करने वाले आचार्यों में महाकवि आचार्य अभिनव गुप्त का महनीय स्थान है। आचार्य अभिनव गुप्त के माता का नाम विमला और पिता का नाम नृसिंह गुप्त है, ऐसा प्राप्त होता है। इनका समय दसवीं शताब्दी के मध्य से लेकर के ग्यारहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक, अर्थात इनका समय 975 से लेकर के 1025 के मध्य माना जाता है। दसवीं शताब्दी के मध्य से ग्यारहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक इनका समय माना जाता है। इनका जन्म स्थान अन्य कवियों की भांति इनका जन्म स्थान भी कश्मीर निवासी माना जाता है कि यह भी कश्मीर के निवासी थे, कश्मीर इनका निवास स्थान था। इनकी कृतियाँ प्राप्त होती है अभिनव भारती और ध्वन्यालोक लोचन। इन्होंने आचार्य भरत मुनि के नाट्यशास्त्र पर अपनी टीका लिखी जो अभिनव भारती के नाम से है, जिसमें इन्होंने नाट्य के संपूर्ण अंगों और उपांगों का सार रूप तत्व में वर्णन किया है। और वर्तमान स्थिति ये है कि नाट्यशास्त्र को समझने के लिए लोग अभिनव भारती का अध्ययन अनिवार्य मानते हैं कि यदि आपको नाट्यशास्त्र समझना है तो आप अभिनव भारती का भी अध्ययन करिए। इन्होंने आचार्य आनंदवर्धन के ध्वन्यालोक ग्रंथ पे ध्वन्यालोक लोचन नामक टीका लिखी है। इनका जो प्रमुख सिद्धांत है ये ध्वनिवादी आचार्य हैं, अर्थात इन्होंने ध्वनि को काव्य का प्राणभूत तत्व स्वीकार किया है। ध्वनि क्या है? जो व्यंग्य है, जो काव्य को पढ़ने से जो व्यंग्य की उत्पत्ति होती है, जो लक्षित अर्थ की उत्पत्ति होती है, जिसको हम महसूस करते हैं, जिसको हम अपने अंदर अनुभूत करते हैं, ऐसे जो विचार हैं वह ध्वनिवादी आचार्यों के हैं। तो इन्होंने ध्वनि को काव्य का प्राणभूत तत्व माना है। अगले आचार्य आचार्य कुंतक हैं। आचार्य कुंतक के संस्कृत साहित्य में, काव्य शास्त्र में इनका बहुमूल्य योगदान है। इन्होंने एक नए विचारों को प्रस्तुत किया जो वक्रोक्ति संप्रदाय, वक्रोक्ति सिद्धांत के नाम से प्रसिद्ध हुआ। इन्होंने काव्य के प्राणभूत तत्व के रूप में वक्रोक्ति को माना। इनके माता का और इनके पिता का नाम जैसा कि पूर्व में बतलाए हैं, कई कवियों ने अपने काव्य में अपना परिचय नहीं दिया है, इसलिए इनके माता पिता का परिचय अनुपलब्ध होता है। इनका समय दसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध से ग्यारहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक माना जाता है। अर्थात इन्होंने इनका समय पुनः वही 950 से लेकर के एक हज़ार पच्चीस ईस्वी के मध्य इनका समय निर्धारित किया जाता है। और निर्धारित करने का जो आधार है वह परवर्ती साहित्य और पूर्ववर्ती साहित्यों का अवलोकन करके, तत्कालीन ऐतिहासिक साक्ष्यों का अवलोकन करके इनके समय का निर्धारण किया गया है। इनका भी निवास स्थान कश्मीर माना जाता है, यह भी कश्मीर के निवासी है। प्रायः इस पाठ में जितने भी आचार्यों का हमने वर्णन किया है वे सभी आचार्य कश्मीर के रहने वाले थे, अर्थात वहाँ पे ही उन्होंने शिक्षा दीक्षा ग्रहण की और कश्मीर को समृद्ध बनाया। शिक्षा के क्षेत्र में कश्मीर का जो महत्वपूर्ण योगदान है, विशेष रूप से संस्कृत साहित्य के संवर्धन और परिवर्धन में कश्मीर का अमूल्य योगदान है। आचार्य कुंतक का जन्म भी कश्मीर में ही हुआ है, ऐसा माना जाता है। इनकी जो प्रमुख कृति है वक्रोक्ति जीवितम, इनके ग्रंथ का इन्होंने अपने काव्य में वक्रोक्ति को, वक्रोक्ति अलंकार है वस्तुतः, लेकिन इन्होंने वक्रोक्ति को ही काव्य का प्रमुख तत्व माना है। इनका ग्रंथ वक्रोक्ति जीवितम चार उन्मेषों में विभक्त है। उन्मेष यहाँ अध्याय की तरह है, पूर्व में बतलाया गया है। इन्होंने अपने ग्रंथ को उन्मेष के नाम से विभक्त किया है, जिसमें चार उन्मेष है। इनका जो प्रमुख सिद्धांत है वह वक्रोक्ति सिद्धांत है। संप्रदाय और सिद्धांत में अंतर होता है। संप्रदाय वो होता है जिसके अनुयायी होते हैं, जिसके विचार को मानने वालों की एक लंबी श्रृंखला होती है। सिद्धांत एक व्यक्ति का होता है। तो इनका जो प्रमुख सिद्धांत है वह वक्रोक्ति सिद्धांत है। वक्रोक्ति अर्थात जिसकी उक्ति जो वक्र व्यंग्य अर्थ में जो बात करे, यद्यपि यह ध्वनि विरोधी आचार्य है, यह ध्वनि को नहीं मानते हैं, काव्य में ध्वनि के स्थान पे वक्रोक्ति को ही मानते हैं और ध्वनि का निगरण ध्वनि को ये वक्रोक्ति के अंतर ही स्वीकार करते हैं। इसलिए काव्य के प्रमुख तत्व के रूप में, प्राणभूत तत्व के रूप में वक्रोक्ति को ही माने हैं। आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति को काव्य का प्राणभूत या आत्मतत्व माना है। धन्यवाद।